आप सभी का स्वागत है। और देखिए, आप सभी के सामने मैंने इस जगह Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है। Bank Nifty के चार्ट को अगर आप देखोगे तो लगातार एक अच्छी खासी तेजी इस जगह हमको दिखाई दे रही है। लेकिन अब सवाल आता है कि मंडे के दिन मार्केट में कैसी ओपनिंग आपको देखने को मिलेगी, सोमवार को पीई या सीई कहां पे बाइंग करना चाहिए, उसके पीछे का लॉजिक क्या होने वाला है। सबसे पहले देखिए, मैं बड़े चार्ट पे बड़े पैटर्नों के बारे में बात करना चाहूंगा, क्योंकि देखिए बड़े पैटर्न से आपके जो बड़े लेवल है वो इस जगह निकल के आते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं तो इस जगह एक ट्रेंड लाइन ओपन करना चाहूंगा, जो कि देखिए इस लेवल से, ये वाला जो लेवल आपको दिखाई दे रहा है, इस लेवल से आज के हाई पे, यानी जो मार्केट में आपको एक तेजी देखने को मिली थी, उस तेजी से अगर आप देखोगे तो आज का जो इसमें हाई देखने को मिला था वो कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूं तो पैंतीस हज़ार दो सौ साठ रुपये का देखिए आज का हाई देखने को मिला था। देखिए मैं इस जगह लिखना भी चाहूँगा कि पैंतीस हज़ार दो सौ साठ रुपये का इसमें आपका हाई देखने को मिला था, यानी जो आपका डे हाई था। और डे हाई से आपने देखा होगा कि मार्केट में एक अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। और प्रॉफिट बुकिंग देखने के बाद अगर आप देखोगे तो इसमें देखिए जो कैंडल आपको बनते हुए दिखाई दी है ना, वो कैंडल का देखिए इसका जो बॉडी है वो बॉडी में अगर हम बात करें तो जिस जगह आपको ओपनिंग देखने को मिली उसी जगह से देखिए इसमें एक गिरावट आपको देखने को मिली। यानी अगर हम बात करें इस जगह देखिए इसका जो ओपनिंग और हाई प्राइस है, यानी इसका जो ओपनिंग और इसका जो हाई प्राइस है वो सेम है, ठीक है, उसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। उसके बाद अगर हम बात करें तो इसने जो क्लोजिंग दिया है वो इस जगह देखिए पैंतीस हज़ार एक सौ छब्बीस, एक सौ चौबीस पे देखिए इस जगह इसने क्लोजिंग दिया है। यानी हम ये समझ सकते हैं कि मार्केट में देखिए जो आपका कैंडल बना है उस कैंडल में नीचे की साइड मार्केट गया है, लेकिन नीचे की साइड जाने के बाद मार्केट में नीचे के लेवल से एक इसमें एक रिकवरी देखने को मिली, जो मार्केट का देखिए इस जगह दिखाता है कि मार्केट में काफ़ी अच्छा बुलिशपन इस जगह दिखाई दे रहा है। अब देखिए ऐसा आपको एक बार और देखने को मिला था, जो कि आपका जे वाला प्राइस था। आपको याद होगा कि इस वाले प्राइस पे आपको जे वाला पैटर्न देखने को मिला था। तो सिर्फ अब हमको ये देखना है कि अगर मार्केट इस जगह पैंतीस हज़ार दो सौ साठ के ऊपर निकलता है तो फिर आपको और तेज़ी देखने को मिल सकती है, जिसमें आपको जो तेज़ी देखने को मिलेगी वो इस जगह तीन सौ से लेके चार सौ पॉइंटों की तेज़ी देखने को मिलेगी। अब देखिए हमको ये तो समझ चुका है कि भाई हमको कहाँ पे क्या बाइंग करना चाहिए, बस हमको अब देखना है कि लेवल क्या हो सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज का वीडियो का लाइक एम है, इस जगह मैं आपको लाइक एम बता देता हूँ। सबसे पहले दो हज़ार लाइकों का लाइक एम है, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इसका पूरा करोगे। और आपको देखिए इस जगह मैं वॉल्यूम भी आपको दिखाना चाहूँगा कि लगातार अगर आप वॉल्यूम देखोगे ना तो लगातार आपको नीचे के लेवल से एक अच्छे खासे वॉल्यूम हमको दिखाई दे रहा है। यानी देखिए वॉल्यूम कब बढ़ते हैं, जब मार्केट आपका इस टाइप में जाता है, जो कैंडल आपके बनते हैं ना नीचे से ऊपर की साइड कैंडल बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी जैसे जैसे मार्केट आपका नीचे से ऊपर की साइड जाएगा, देखिए ये कैंडल आपका नीचे के ऊपर की साइड जाएगा तो जो वॉल्यूम होते हैं वो भी आपको इस जगह एक अच्छा खासा बुलिशपन इस जगह दिखाई देते हैं, जिसके वजह से मार्केट ऊपर की साइड जाता है। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। निफ्टी bank Nifty स्टॉक के अपडेट इस जगह आप सभी को दिए जाते हैं, तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए बात कर लेते हैं कि मार्केट में आप कैसे काम करना चाहिए। तो इस जगह देखिए मैं एक पैटर्न लगा के दिखाऊंगा। इसके लो से इसके लो से अगर हम बात करें तो इस जगह देखिए ये आपका जे वाला एक लेवल बनते हुए दिखाई दिया। फिर इसमें हम क्या करेंगे कि मार्केट में हम इस जगह देखिए इस वाले पैटर्न को और लगाएंगे जो कि आपका एक रेंज का है। इसके हाई से अगर हम बात करें तो इसके हाई से इसका लो तक हम इसको इस पैटर्न को ले लेंगे। अब इसमें देखिए सिर्फ हमको ये देखना है कि मार्केट जब भी देखिए जब भी मार्केट इस हाई के पैटर्न को निकाल देता है, यानी अपने हाई को निकाल देता है, तो हम उसमें सीई बाइंग करने के लिए तैयार हैं। तो हमको सिर्फ ये देखना है कि अगर मार्केट इस जगह कहीं ओपन होता है, इस प्राइस में ओपन होता है, इस प्राइस में ओपन होने के बाद अगर मार्केट ऊपर की साइड ब्रेकआउट दे देता है तो इसमें हम बाइंग करके चल सकते हैं। सिर्फ हमको इसमें ये देखना है कि मार्केट इस जगह पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार दो सौ साठ रुपये के ऊपर निकलना चाहिए, यानी अपने हाई के ऊपर निकलना चाहिए और अपने हाई पे ऊपर निकलने के बाद हम इसमें बाइंग करके चल सकते हैं। क्योंकि मार्केट में अभी जो मूवमेंट बना हुआ है वो कहीं ना कहीं देखिए इस जगह रुकते हुए दिखाई दिया और आपको समझ में आ रहा है कि मार्केट इस जगह पूरे रेंज पे आपको देखिए यहाँ पे काम करता हुआ दिखाई दिया। तो जब मार्केट एक रेंज में काम करता है तो उसके बाद अगर आपको एक ब्रेकआउट मिलता है जब भी आपको काम करना चाहिए। तो सिर्फ देखिए हमारा जो पैंतीस हज़ार दो सौ साठ का लेवल है उसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो हम इस जगह सीई बाइंग करके चल सकते हैं। ठीक है, अब सवाल आता है जो आप सीई बाइंग करोगे इस जगह जो पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार दो सौ साठ रुपये के आसपास का जो सीई बाइंग करोगे उसका टारगेट क्या हो सकता है। तो उसके टारगेट मैं आपको बता देता हूँ कि पहला टारगेट तो आपको इस जगह पैंतीस हज़ार तीन सौ का देखने को मिलेगा, दूसरे टारगेट की बात करें तो पैंतीस हज़ार तीन सौ साठ का देखने को मिलेगा और लास्ट टारगेट की बात करें तो पैंतीस हज़ार चार सौ बीस का देखने को मिलेगा। तो ये आपके टारगेट देखने को मिलेंगे मार्केट के अंदर, और मार्केट अगर इसके ऊपर जाता है तो और बुलिश हो सकता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि फ्राइडे वाले दिन मार्केट में कहीं ना कहीं जो ऑप्शन चेन का डेटा होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है और इसका प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, जिसकी वजह से मार्केट आपका साइडवेज काम करता है वो दिखाई देता है। अब यहाँ पे अगर हम देखिए डेटा की बात करते हैं तो डेटा में आपको क्या दिखाई दे रहा है अभी भी, तो डेटा में देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि सबसे ज़्यादा देखिए जो आपको इस जगह देखने को मिलेगा छः लाख नब्बे हज़ार के समथिंग का आपको कॉल के अंदर दिखाई दे रहा है, लेकिन उसी जगह अगर मैं बात करूँ तो सात लाख पैंतीस हज़ार के समथिंग का आपको इस जगह पुट में दिखाई दे रहा है, यानी कहीं ना कहीं पुट में डेटा हमको ज़्यादा देखने को मिल जाता है ओआई के साथ। तो देखिए मार्केट गैप के साथ ओपन हुआ, गैप के साथ ओपन होने के बाद उसी जगह कंसोलिडेट किया, जिसके वजह से मार्केट में क्या हुआ कि जो जिन लोगों को देखिए इस जगह प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा था, अगर आपने मॉर्निंग में देखा होगा तो इतने लोगों को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो रहा था, ठीक है। लेकिन लास्ट में मार्केट बंद होते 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 इसमें क्या हुआ, जो प्रीमियम है वो कम हो गया, ठीक है, क्योंकि मार्केट आपका साइडवेज था। और प्लस जो आपका पुट है उसमें तो आपको लॉस दिखाई दे रहा था क्योंकि मार्केट आपका एक गैप के साथ ओपन हुआ था। अब यहाँ पे हम ये चीज़ों को समझते हैं कि जो मैंने क्यों बोला था कि मार्केट इस जगह पैंतीस हज़ार दो सौ साठ के आसपास ऊपर जाएगा तो इसमें एक तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि देखिए यहाँ पे हुआ क्या, मार्केट एक गैप के साथ ओपन हुआ, गैप के साथ ओपन होने के बाद उस जगह वो नीचे के साइड कंसोलिडेट किया, ठीक है। वो अगर सीधे आता, अगर वो सीधे आता तो उसमें हमको मूव अच्छा खासा देखने को मिलता, ठीक है। लेकिन वो थोड़ा कंसोलिडेट किया तो जिसके वजह से आपका जो पुट था जिसमें तो पहले से ही लॉस हो रहा था उसमें और ज़्यादा लॉस देखने को मिला। और कॉल के अंदर अगर हम बात करें तो मॉर्निंग में जो हमको प्रॉफिट दिखाई दे रहा था उसमें भी कम हमको देखने को मिला। तो सिर्फ हमको दो चीज़ें समझ में आ रही है इस जगह कि नीचे की साइड तो पैंतीस हज़ार का एक साइकोलॉजी लेवल है, ठीक है जी, आप साइकोलॉजी लेवल है ये आपका काफ़ी मजबूत सपोर्ट का काम करेगा। जब तक मार्केट इसके नीचे नहीं जाता जब तक कहीं ना कहीं एक गिरावट नहीं आ सकती। लेकिन हमको तेज़ी के लिए भी ये चीज़ को बिल्कुल अच्छे से समझना है कि मार्केट इस जगह पैंतीस हज़ार दो सौ पचास, पैंतीस हज़ार दो सौ साठ के ऊपर जाएगा जब भी हमको तेज़ी देखने को मिलेगी। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह वन आवर्स का चार्ट ओपन किया है। तो वन आवर्स के चार्ट पर भी देखिए मैं कुछ चीज़ें इस जगह बताना चाहूँगा। आप सभी को इस जगह दिखाई दे रहा होगा कि मैंने एक ऊपर की साइड ट्रेंड लाइन ओपन किया है, जिसकी वजह से देखिए मार्केट में हमको ऊपर की साइड भी एक सेलिंग करने का मौका मिल सकता है। अब देखिए जो ट्रेंड लाइन ओपन किया है उसका प्राइस का अगर मैं बात करूँ तो ये हमको प्राइस देखने को मिलता है जो कि पैंतीस हज़ार छः सौ छः सौ रुपये के समथिंग का। देखिए इस प्राइस में आपको दिखाता हूँ इसको, ये जो प्राइस हमको देखने को मिलता है जे वाला, देखिए जे वाला प्राइस आपका निकल के आता है पैंतीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग का। ये हमारा एक मजबूत रजिस्टर है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये रजिस्टेंस क्यों है ये भी मैं आपको समझाना चाहूँगा। मार्केट में हुआ क्या था कि इसी प्राइस से देखिए ये वाला जो प्राइस था ना, इसी प्राइस से आपकी शुरुआत हुई थी मार्केट में सेलिंग की। इस जगह देखिए मार्केट काफ़ी समय तक कंसोलिडेट किया था, फिर उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही इसने एक ब्रेकडाउन दिया, ब्रेकडाउन देने के बाद देखिए थोड़ा कंसोलिडेट किया और फिर लगातार मार्केट नीचे की साइड आता हुआ दिखाई दिया। अगर आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि इसी प्राइस से देखिए मार्केट में एक सेलिंग का दौर आपको चलता हुआ दिखाई दिया था और फिर उसके बाद एक देखिए इसमें गैप भी आपको काफ़ी अच्छा बनता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। तो अब हमारा जो रजिस्टेंस है वो काफ़ी मजबूत जगह रजिस्टेंस है जो कि आपको देखने को मिलता है पैंतीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग का। देखिए मार्केट इसके ऊपर जाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। अगर मार्केट आपको इस जगह मिलता भी है पैंतीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग तो हम इस जगह पीई ही बाइंग करके चलने की कोशिश करेंगे। क्योंकि देखिए इसके अंदर हुआ क्या है कि अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक बिल्कुल तेज़ी के साथ देखिए इस जगह तेज़ी दिखाई है।
एक प्रॉफिट बुकिंग नहीं दी, जैसे कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग दी थी। देखिए जी आपको दिखाई दे रहा है, एक प्रॉफिट बुकिंग एक जगह दी थी, लेकिन अभी आप देखोगे तो अभी एक भी प्रॉफिट बुकिंग इसके अंदर नहीं दिखाई दे रही है। मार्केट कंटिन्यू ऊपर की साइड जाता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि इसने देखिए इस वाले लेवल को भी काफ़ी अच्छे से पार किया, जो कि हमको पैंतीस हज़ार का लेवल दिखाई देता है। और पैंतीस हज़ार के बाद हमको एक ही लेवल दिखाई देता है जो कि पैंतीस हज़ार पाँच सौ का दिखाई। अगर मार्केट आपको पैंतीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग मिलता है तो उस जगह हम पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे। हमारा देखिए पूरा इस जगह फोकस पीई बाइंग करने के लिए होगा, क्योंकि मार्केट में देखिए ओपन दिया, थोड़ा कंसोलिडेट करने दीजिए, समय बिताने दीजिए और फिर उसके बाद नीचे आने दीजिए। तो हम इसमें क्या है, अपने लो पे हम क्या करेंगे, पीई बाइंग करेंगे, ठीक है। तो इस जगह मैं आपको लिखना चाहूँगा कि पैंतीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग मिलता है तो इस लेवल पे हम पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। फिर हमारा देखिए जो टारगेट होगा तो वो टारगेट के बारे में मैं बात कर लेता हूँ। सबसे पहले हमारा जो टारगेट होगा वो पैंतीस हज़ार चार सौ का पहला टारगेट होगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो पैंतीस हज़ार तीन सौ का, और लास्ट टारगेट की बात करें तो इस जगह पैंतीस हज़ार एक सौ पचास का लास्ट टारगेट होगा। यानी हम इन टारगेट के लिए मार्केट में काम कर सकते हैं। आपको देखिए दोनों चीज़ों को काफ़ी अच्छे से समझना है। आपका देखिए जो प्राइस है पैंतीस हज़ार पाँच सौ का प्राइस है, ठीक है, जो प्राइस है। अगर मार्केट इस जगह ओपन देता है जब भी आप इसमें सेलिंग कर सकते हो। अगर मार्केट धीरे धीरे ऊपर की साइड जाता है और इस प्राइस के पास आता है फर्स्ट टाइम पे, तो आप इसमें ऊपर के लेवल पे सेलिंग कर सकते हो। यानी दोनों तरीके से आप ऊपर के लेवल पे सेलिंग कर सकते हो। देखिए इसी चार्ट पे मैं एक चीज़ भी आपको क्लियर कर देता हूँ कि मार्केट में ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, कहीं पे भी सेलिंग करते हैं, कहीं पे भी बाइंग करते हैं। ऐसा नहीं करना है, ऐसा करोगे तो देखिए लॉस हो जाएगा। और अगर आपने कहीं पे कुछ भी बाइंग किया है तो उसको समझो कि वही मूवमेंट आ रहा है जब भी हम काम करेंगे। अब देखिए एक जगह होते हुए क्या दिखाई दे रहा था, अगर हम बात करें तो मार्केट में क्या दिखाई दे रहा था कि वही मार्केट इस लेवल पे आया, इस लेवल पे आने के बाद एक बॉटम बनाया इसने और फिर मार्केट पूरा इस जगह देखिए एक रेंज में चला गया। एक किस में चला गया, एक रेंज में चला गया, जिसके वजह से देखिए मार्केट में अगर आपने इस जगह देखिए मार्केट में अगर आपने इस जगह सीई बाइंग किया है ऊपर के लेवल पे या आपने पीई बाइंग किया है, सभी का प्राइस आपका कम होगा। क्यों होगा? क्योंकि देखिए ऑप्शन बायर के लिए सबसे बड़ी दिक्कत जो होती है वो कहीं ना कहीं आपका एक मार्केट का मूवमेंट होता है। जब तक एक मूवमेंट नहीं आएगा वो आपका पैसा नहीं बनेगा। और फ्राइडे के दिन तो देखिए वैसे भी जो ऑप्शन प्राइस है वो काफ़ी हाई होती है। तो अब देखिए अगर हमको इस जगह पीई बाइंग करना है तो हमको सिर्फ ये देखना है कि अगर मार्केट आपका पैंतीस हज़ार के नीचे जाता है जब भी हम इसमें क्या बाइंग कर सकते हैं, पीई बाइंग कर सकते हैं। यानी ओपनिंग आपका ऊपर की साइड हो लेकिन क्लोजिंग आपका किस में होना चाहिए, माइनस में होना चाहिए। क्लोजिंग आपका माइनस में होना चाहिए। अब मैंने ऐसा क्यों बोला, क्योंकि देखिए एक गैप तो आपको ये दिखाई दे रहा है, एक गैप आपका ये दिखाई दे रहा है और एक गैप पीछे भी दिखाई दे रहा है और नीचे की साइड अगर आप देखो तो वहाँ पर भी गैप दिखाई दे रहा है। यानी टोटल हमको दो गैप ऐसे दिखाई दे रहे हैं जो मार्केट में आपको अभी भी फिल होना है। तो सिर्फ हमको ये देखना है कि मार्केट इस जगह देखिए अपने पैंतीस हज़ार के नीचे जाता है ना, पैंतीस हज़ार के नीचे जाने पर देखिए किस टाइप का पैटर्न बनेगा।
ये आपका पैंतीस हज़ार का लेवल है। मार्केट इस जगह कंसोलिडेट किया, नीचे गया, नीचे जाने के बाद जब ये इस जगह लौट के आएगा, जब हम इस जगह क्या कर सकते हैं, ई बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। फिर हमारा टारगेट क्या होगा मैं, मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन बाइंग करना है आपको पैंतीस हज़ार के नीचे ही बाइंग करना है, उससे पहले पुट बाइंग बिल्कुल मत करना। इसके नीचे ही बेरिश होगा मार्केट, इसके नीचे जाएगा जब ही बेरिश होगा। मैं बार बार इसको बता रहा हूँ क्योंकि लोग क्या करते हैं, गलत जगह पर बाइंग करते हैं, फिर उनको लॉस हो जाता है। इसको नीचे जाने दीजिए, क्लोजिंग देने दीजिए, ब्रेकडाउन देने दीजिए, उससे पहले मत कीजिए, ठीक है। फिर हमारा देखिए इस जगह टारगेट क्या होगा, तो पहले टारगेट की हम बात करते हैं। अब देखिए जब इसके नीचे जाएगा ना तो बहुत तेज़ी से गिरावट आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि इस लेवल पे लोगों के एसएल लगे हुए हैं, इस लेवल पे लोगों के एसएल लगे हैं, उनको समझ में आ रहा है कि इसके नीचे नहीं जाएगा, लेकिन जाता है तो सेलिंग देखने को मिलेगी। फिर आपके टारगेट क्या होंगे, तो पहला टारगेट तो देखिए चौंतीस नौ सौ का रखिए बिल्कुल बगल में, ठीक है। दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो इस जगह चौंतीस सात सौ अस्सी का मिलेगा। लास्ट टारगेट की अगर हम बात करें तो चौंतीस छः सौ नब्बे का, ठीक है। ये आपके टारगेट आपको देखने को मिलेंगे जो मार्केट में आपको नीचे की साइड देखने को मिल सकते हैं। लेकिन इसके नीचे जाने पे ही आपको सेलिंग करना है, क्योंकि जब भी मार्केट में सेलिंग आपको देखने को मिलेगी तो कम से कम आपको इस जगह 300 से लेके 350 पॉइंटों की गिरावट आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन इसके नीचे जाना चाहिए। अब बात करते हैं बड़ी तेजी या बड़ी मंदी आपको कब देखने को मिलेगी। तो इस जगह देखिए मैंने आप सभी के सामने ये चार्ट ओपन किया है। देखिए बड़ी तेजी की अगर हम बात करें तो इसमें मैं तरीका बता देता हूँ किस टाइप की कैंडल बनेगी। अभी जो आपका कैंडल बनते हुए दिखाई दे रहा है उस कैंडल का अगर मैं बात करूँ तो ये बॉडी आपको दिखाई दे रहा है ये नीचे, ठीक है। यानी अब इसके ऊपर इसके ऊपर कैंडल बनना चाहिए, यानी जो प्राइस है ना इसके ऊपर बनना चाहिए। ये वाला जो मूवमेंट आपको दिखाई दे रहा है इसके ऊपर बॉडी आपका बनना चाहिए, तो एक मार्केट ऊपर की साइड तेज़ी दे सकता है, ठीक है। ये आपको समझ में आया। और तेज़ी कब देगा, इस जगह पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार दो सौ साठ के ऊपर जैसे ही निकलता है तो आपको कहीं ना कहीं इस जगह 200 से लेके आपको 400 पॉइंटों की तेज़ी देखने को मिल सकती है ऊपर की साइड, ठीक है, जब इसके ऊपर निकलता है मार्केट। तो अगर गिरावट हमको कब देखने को मिलेगी, जब मार्केट आपका नीचे की साइड पैंतीस हज़ार को क्रॉस करेगा तो आपको कहीं ना कहीं इस जगह नीचे की साइड 300 से लेके आपको 350 पॉइंटों की गिरावट देखने को मिल सकती है अगर आपका मार्केट इसके नीचे जाता है तो। तो लेवल टू लेवल काम कीजिए, काफ़ी अच्छा है। बाकी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जय हिंद, वंदे मातरम।